हेलो मैं फेंड्स वेलकम बाक टो चैनल मेकेनिकल जॉब्स दोस्तों एक और शांदार वीडियों आपके लिए लिकर आए हैं बहुत इच्छी विकेंसी आई है जिंदल स्टीर और पावर लिम्टेट में यह लिटेस्ट ओपनिंग है जो कि कंपनी ने 2024 के लिए निकाली है ग इस तरह आप इसके लिए अपलाई करेंगे इससे पहले कोंगा अगर चैन पर नहीं आए हो तो चैनलों को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जुरू क्लिक करें तो आईए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं पूरा इसके बारे में डिटेल में जानते हैं तो फ्रेंड यहां पर आप स्क्रीम पे देख सकते हैं जिंदल स्टील और पावर लिम्टेड जो विकेंसी निकाली है बी बी टेक और में टेक वालों के लिए निकाली है तो कंपनी लिख रही है वो यहां पर आप बहुत ध्यान से देख सकते हैं जिंदल स्टील जो पाव तो आईए हाँ पर कंपनी जो लिख रही है GSP is pleased to announce that hiring for B.E.B. Tech, M.E.M. Tech graduate from 2023 के जो batch out pass out candidates हैं जिनका कोई भी जो है backlog नहीं है उनकी degree clear है, graduate engineer trainee position के लिए कंपनी आपर रख रही है तो कंपनी आपर लिख रही है If you are young and dynamic graduate with excellent track record in academics and co-curriculum activities passion to learn and perform in a rapidly changing result oriented mindset अब यहाँ पर जो है company के कुछ requirement आपको पता M.N.C. company है तो पूरी company के requirements रहेगी वो आपने fulfill करना यहाँ पर company लिख रही है, minimum 60% आपके 10th और 12th में हो, minimum 65% आपकी graduation जो आपने B.E.B. Tech किया है, किसी भी तरह का आपका backlog ना हो in any of the subject during the campus drive ठीक है, so tire 1 and tire 2 colleges will be preferred, tire 1 or tire 2 colleges वो होते है, जो repeated college होते है, repeated university से आपने किया है, तो should not more than one year gap, आपका एक साल से जादा का gap आपकी studies में नहीं होना चाहिए, जब भी आपने 10th से लेके B.E. Tech किया है, ठीक है, so अगर आप देखे, example क्या दे रहे है, if a candidate had passed his or her 12th in 2012, ठीक है, और joined his graduation in 2014, so उसका 2 साल का gap हो जाएगा, तो वो shortlist नहीं होगा, आपका एक साल तक का gap चल जाएगा, क्योंकि कुछ candidates होते हैं, वो एक साल का gap ले लेते हैं, IIT की त्यारी करते हैं, या फिर किसी भी तरह entrance exam के लिए त्यारी करते हैं, तो एक साल का gap चल जाएगा, एक साल से जादा का नहीं चलेगा, तो कौन-कौन सी branches eligible है, mechanical, mechatronics, metallurgy, electrical, ceramic, chemical, safety and drive, instrumentation, electronics, और mining, यह सभी जो है B, B, TEC और M, E, M, TEC 2023 pass out है, वो यहाँ पर apply कर सकते हैं, apply किस तरह करेंगे, पूरा detail में बताऊंगा, उसको चेक करेंगा, वीडियो का description box में link रहेगा, apply link लिखा होगा, ठीक है, तो वहाँ से आप चेक करेंगा, तो दोस्तों इसके साथ ही आपको यह चीज़ कहूंगा, यह जो company है, JSPL, इसमें तकरीबन बहुत से candidates हैं, हमने बताया किस तरह अपके NC को apply करना है, यहाँ पर दो चीज़े बहुत maintain, जो देखनी है, आपने उस चीज़ को maintain करके चलना है, कि आपके पास resume बहुत perfect हो, अगर आप चाते हैं resume का template, तो वीडियो का description box से ले लेना, पिलकुल proper आपको जो है, MNC company के coding होगा, अगर हमसे बनवाना चाते हैं, तो mechanical jobs official at gmail.com पर contact कर सकते हैं, ठीक है, तो इस चीज़ का अपने ध्यान रखना, किस तरह का, उनका entrance होता है, questions पूछे जाते हैं, questions आते हैं, आपके interview में होता है, वो भी आपको वीडियो का description box में मिल जाएगा, तो आईए start कर लेते हैं, जो link description box में दिया है, मैं उसे आपको start कर रहा हूँ, so friend, वीडियो के description box में जो link होगा, एक short link को आपको दिया गया होगा, तो उसको आपने click करना है, जैसे आप इसको click करेंगे, यह docs की जो है, file खुलेगी और यहाँ पर लिखाओगा, GSP graduate engineer trainee of campus drive 2023 batch, तो यहाँ पर यह जो vacancy है, graduate engineer trainee, अंगुल उडिसा के लिए भी, B-tech वाले यहाँ और M-E-M-tech वाले 2023 pass out apply कर सकते हैं, बहुत ध्यान से देखना, आज दो तारिक है, 23 जनवरी 2023 है, तो last date जो है, 26 जनवरी 2024 है, कोई tentative date नहीं दिये, immediate joining मिल जाएगी, जैसे आपकी सारी चीज़े clear हो जाएगी, branches में आपको बता चुका हूँ, पहले भी आप देख चुके, eligibility criteria भी बता चुका हूँ, यह दबारा बोलने के जोट नहीं है, तो उसके बाद आपकी किस तरह यहाँ पर, जो selection process रहेगा, online aptitude test होगा, aptitude plus जो आपका technical, ठेक है, physiometric and behavior test होगा, आपकी group discussion होगी, online technical domain interview होगा, interview में panel with HR, जो आप interview के questions लेना चाहते हो, ठेक है, आपके किस तरह questions और भी यह लग लग पूछे जाते हैं, जिसे 5S क्या होता है, काइजन क्या होता है, वो सारी चीज़े आपको उसमें फाइल में मिल जाएगी, वीडियो का description box में डाउनलोड कर लेना, 80 pages की फाइल है, जादा बड़ी नहीं है, इंट्रक्शन विद आपकी CHR उसे होगी, तो written test जो है, शैल भी conducted in AI enabled protected environment, infrastructure required webcam and जो आपकी internet, ठीक है, तो आपका हो सकता है, शायद घर बैटे ही है, एक्जाम आपका हो जाए, जो company वैसे आपको online बता भी देगी, ठीक है, अब यहाँ पर जो है, जो इस तरह का test पहले कभी दे चुके हैं, इस process में, ठीक है, वो eligible यहाँ पर नहीं होंगे, इस चीज़ को देख लेना आप, ठीक है, तो यहाँ पर जो ASP, जो company है, आपको पता है, led by Mr. Naveen Jindal, जो है, वो इसे led करते हैं, तो आपको जो है, इसके बारे में देखने हैं, company के बारे में जानना है, तो जिंदल, स्टील, पावर के बारे में, जाकर website पे देख सकते हैं, company के बारे में, LinkedIn पे भी company का profile दिया गया है, ठीक है, अगर आप हमसे resume भी बनवाना चाहते हैं, तो इस email ID पे आप जो है, यहाँ पर हमसे contact कर सकते हैं, अब यहाँ पर आपने जो है, अपने email आपने linear record के coding, उसको आपने टिक कर लेना है, मैंने तो अपना जो official यहाँ पर open की है, apply तो हमने ही कर रहे हैं, जस्ट आपको बता रहे हैं, तो आप जो भी email लिखेंगे, ठीक है, उसको यहाँ से आप switch भी कर सकते हैं, यहाँ से switch कर देना यहाँ से, वो email आपकी याद आएगी, जिसको आप use कर रहे हैं, अब देखिएं, यहाँ से जो आपकी record response, आपका email, उसी email के coding होगा, जो आप use करते हैं, जहां रखना इस चीज़ का, email के थुरूई वो आपको reply देंगे, अपना first name और last name जैसे मेरा नाम कहा है, वरन मित्तल, तो अपना full name या लिखना, complete name, ठीक है, आपकी email ID लिखना है, अपने अपना phone number लिखना है, और अपनी height बतानी, अप्रॉक्स बता सकते हैं, अपना approximate weight बता सकते हैं, male है, फीमेल है, वो बता सकते हैं, चिक है, यहाँ पर अपनी 10th की percentage, 10th का passing year, 12th की percentage, 12th passing year, बिल्कुल correct डालना, उसी के recording होगा, कुछ हुआ तो short list नहीं होगे, तो quality question आपने बताना, भी बिटेक कान से किया, किस college और location से किया, वो प्रॉपर बताना, ग्रेयूशन कोर्स किसमे किया, mechanical में, electrical में, जो जो आपको eligible हैं, उसके recording, ठीक है, जो है आपका passing year, passing year जो है, 2023 मांगा इन्होंने, so graduation passing percentage, यहाँ पर मांगी है, क्या है, current backlog, कोई backlog है, तो बताना नहीं है, तो no लिग देना, आपका कोई दो साल से जाधा का gap है, ठीक है, तो नहीं है, तो no कर दीजिए, है तो yes, yes होगा तो shortlist होगा ही नहीं, अगर है तो बताना है, कितने साल का है यहाँ पर, ठीक है, accurate बताना हो सकता है, company कुछ और भी criteria निकाल दे, गलत मत बताना, किसी भी चीज़ का, वो आपने यह चीज़ का ध्यान अखना है, अप अपना professional resume यहाँ पर upload करना, ठीक है, आपने चीज़े सारी सही दी है, I agree करके submit कर देना, सिरफ एक मिनट यहाँ पर आपका लगेगा, तो बहुत एच्छी opening है, दोजाँ तेइस के लिए graduate engineer training के लिए, माशा करतों यहाँ पर आपको बताई कि जानकार इच्छी लगीगी, तो वीडियो को like को शोजूर कर देना, धन्यवाद आपका दिन शुबरे,